हेलो स्टूडेंट, आज का जो मेरा सेशन है एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। आप लोग इस सेशन का वेट भी कर रहे हैं और आप लोगों ने इस सेशन से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन पूछे हैं। थर्ड ऑफ जुलाई को आपने एक न्यूज देखी होगी जो AICTE ने डिक्लेयर की थी कि एमसीए प्रोग्राम जो है अब थ्री ईयर से शिफ्ट करके टू ईयर हो गया। उसके बाद बहुत सारे कंफ्यूजन, बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे बच्चों ने मुझे इस तरह की इमेजेस भेजी। तो मैं आपको इस सेशंस में ये पूरी बात बताऊंगा कि सबसे पहले तो ये बात बिल्कुल सही है कि एमसीए का जो ड्यूरेशन था वो थ्री ईयर से टू ईयर शिफ्ट हो गया है और 2021 बैच के लिए ही हुआ है। बट कहां हुआ है, कहां नहीं हुआ है, कौन-कौन से इंस्टीट्यूट पे एप्लीकेबल है, ये सारी बातें बताऊंगा। दूसरा, टू ईयर होने से क्या इफेक्ट आएगा, क्या बेनिफिट होगा, ये बताऊंगा। कुछ बच्चे ऐसे हैं जैसे बीएससी प्लेन वाले, उनको एक थोड़ा सा डाउट रहता है कि सर हमारा कंप्यूटर बैकग्राउंड नहीं तो हमें क्या-क्या प्रॉब्लम आएगी। यानी ये सेशन लगभग आपके वो सारे डाउट कवर करने की कोशिश करेगा जो पिछले चार पांच दिन में आपने मुझसे पूछे हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि मेरे दिमाग में सारे क्वेश्चंस हैं, कि आपके सारे डाउट क्लियर कर दूं। फिर भी कोई डाउट बचते हैं, कुछ क्वेश्चन रह जाते हैं आपके दिमाग में, तो आप मुझे वो भेज सकते हैं क्वेश्चंस। आपके कमेंट्स को देख के मैं फिर अगले सेशंस में वो डाउट भी दूर करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो न्यूज है, क्या होता है कि हम कई बार कुछ चीजें देखते तो हैं पर हम ये नहीं समझ पाते हैं कि ये किसके लिए एप्लीकेबल है। जैसे इसमें एक नीचे लाइन दी थी, passed BCA bachelor degree in computer science और pass BSc BCom BA mathematics ten plus two level. BA mathematics के बाद, बीकॉम के बाद कई बच्चों ने बोला सर कि वो तो Nimcet में बीकॉम वाले भी दे सकते हैं। फिर ये ब्रिज कोर्स करके एक लिखा हुआ है, इस पे सर हमें क्या ब्रिज कोर्स देना पड़ेगा, फिफ्टी परसेंट मांगा है, आप सिक्सटी परसेंट बोलते हैं। ऐसे बहुत सारे डाउट्स हैं और जब बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं तो उन क्वेश्चंस का जवाब एक सिंगल आंसर से नहीं हो सकता। हर क्वेश्चंस को हम स्टेप बाय स्टेप लेके चलें तो मुझे लगता है सारी चीजें कवर हो जाएंगी। तो इस सेशन को सबसे पहले तो पूरा एंड तक देखिएगा। मुझे लगता है एंड तक जाते जाते आपके लगभग हर तरह के डाउट्स खत्म हो जाएंगे। तो अब सबसे पहले मैं बात करता हूं कि ये जो चेंज है वो इस साल से एप्लीकेबल है। यानी अभी तक एक ही ऐसा पीजी कोर्स था जो कि टू ईयर का था, बाकी सभी क्या होता है पीजी जितने भी, जैसे हम अगर एमबीए में जाएं तो टू ईयर का प्रोग्राम है, अगर हम एमटेक करें तो भी टू ईयर का प्रोग्राम है, पर जब हम एमसीए करने जाते थे तो थ्री ईयर का प्रोग्राम था। और कई पिछले कई समय से डिमांड चल रही थी कि एमसीए की वैल्यू भी बढ़ेगी इससे और एमसीए प्रोग्राम की अब थ्री ईयर की जरूरत नहीं है तो इसको टू ईयर शिफ्ट कर दिया जाए। फाइनली AICTE ने डिक्लेयर कर दिया कि अब से एमसीए का प्रोग्राम टू ईयर का होगा और ये एप्लीकेबल ट्वेंटी टू ट्वेंटी वन होगा। बट ये उन लोगों के लिए एप्लीकेबल होगा जो यूजीसी या AICTE से अप्रूव्ड हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात लोगों ने ध्यान नहीं दी, मैं फिर बोल रहा हूं, जो यूजीसी या AICTE से अप्रूव्ड कॉलेज हैं उनके लिए ये टू ईयर हुआ है। यानी अभी भी आप जब ये क्वेश्चन पूछेंगे मुझसे कि Nimcet में क्या होगा, तो Nimcet जो है वो एनआईटीज मिलता है, जिसके थ्रू आईआईटी, जैसे आईआईटी में आईआईटी मेंस के थ्रू मिलता है। ये जो है एमएचआरडी के थ्रू डिक्लेयर होगा। मतलब अभी अगर आप मुझसे बोलें कि सर एनआईटी से एमसीए थ्री ईयर का है या टू ईयर का है, तो ये सिचुएशन अभी फिलहाल में, अभी करंट आज की डेट में जिस दिन सेशन बन रहा है उस डेट तक तो थ्री ईयर का ही है। हाँ, पर हो सकता है इस साल के एडमिशन पे, नहीं तो नेक्स्ट ईयर तक एनआईटी से भी एमसीए 2 ईयर का हो जाएगा। अब यूजीसी और एआईसीटीई का क्या मतलब है वो समझें। यूजीसी मतलब होता है यूनिवर्सिटीज, जैसे हैदराबाद यूनिवर्सिटी का आपने नाम सुना है, बहुत रेपुटेड यूनिवर्सिटी है, वहां पर टू ईयर का हो गया। दिल्ली यूनिवर्सिटी का नाम सुना है, यूजीसी से एफिलिएटेड है, टू ईयर का। bhu का नाम सुना है, यूनिवर्सिटी है, टू ईयर का हो गया। jnu का नाम सुना है, यूनिवर्सिटी है, टू ईयर का हो गया। यानी, और ये अभी डिक्लेयर करेंगे, अभी इन्होंने ऐसा मैसेज दिया है। तो मैं आपको ये बोलना चाहूंगा कि सबसे पहले आप कंफ्यूज मत होइए। और एआईसीटीई से क्या होता है, जैसे टेक्निकल कॉलेजेस हैं, जैसे हम बात करें कि इंजीनियरिंग कॉलेज जितने भी होते हैं वो एआईसीटीई से होते हैं नॉर्मली प्राइवेट कॉलेज, वहां पर भी एमसीए प्रोग्राम टू ईयर का होगा। यूजीसी से जैसे मैं बात करूं, इंदौर का एक देवी अहिल्याबाई डीएबीबी कॉलेज है, बहुत रेपुटेड है, उधर भी एमसीए टू ईयर का हो गया। यानी जो इन लोगों के अंतर्गत आते हैं जिसमें यूजीसी और एआईसीटीई होते हैं, वहां पर एमसीए प्रोग्राम टू ईयर का हो गया। आपका सबसे बड़ा फोकस ऑब्वियसली एमसीए में Nimcet होता है, बट Nimcet का जो क्राइटेरिया है ये ऑटोनॉमस यूनिवर्सिटी है, इनका रूल ये इनके अकॉर्डिंग नहीं चलता, इनकी गाइडलाइन जो है वो एमएचआरडी मिनिस्टर, मतलब यहां पे मिनिस्ट्री से डिसाइड होगा, यूजीसी या एआईसीटीई से अप्रूव नहीं होते, इसलिए यहां का डिसीजन अलग से लिया जाएगा, जो कि मुझे लगता है हो सकता है अगले कुछ महीनों में या हो सकता है नेक्स्ट ईयर से। मतलब इस बात के चांसेस हैं कि हो सकता है इस साल का जो 2021 सेशन है वो थ्री ईयर है और नेक्स्ट ईयर फिर टू ईयर का हो जाए। पहले तो ये बात दिमाग में बिठा लीजिए। दूसरी बात, अभी जितनी भी यूजीसी मतलब यूनिवर्सिटीज हैं वो भी ये डिक्लेयर करेंगी कि उनका टू ईयर का प्रोग्राम कैसे होगा, क्योंकि अभी तो ये नोटिस आया है। अभी क्या है कि इस बार कोविड के वजह से टू ईयर का प्रोग्राम अभी तो कब से सेशन स्टार्ट होगा यही नहीं पता, तो कुछ चीजें ऐसी संशय में रहती हैं, डाउटफुल रहती हैं, पर यह बिल्कुल है कि आने वाले समय में टू ईयर का हो जाएगा। अब बात आती है कि टू ईयर होने से फायदा होगा या नुकसान, एक बात। दूसरी बात, टू ईयर आने के बाद जो आप लोगों के मैसेज थे या क्वेश्चनिंग थी उनमें मुझे एक चीज समझ में नहीं आई कि टू ईयर होना तो लॉटरी है। अगर एमसीए प्रोग्राम थ्री ईयर से बढ़ के फोर ईयर होता तो तकलीफ वाली बात थी, टू ईयर हुआ तो इसका मतलब ये आपकी लॉटरी, आप एक साल में पीजी कोर्स कम समय में कर लेंगे, आपकी नौकरी एक साल पहले लग जाएगी। तो इसमें पैनिक होने की जगह हैप्पी होने वाली बात हुई।
आपको मैं बता दूं, अभी अभी मैं इम्पिटस में भोपाल में जो इंजीनियरिंग कॉलेज है वहां के बच्चों ने आके पिछले साल अभी तक बी वाले धीरे धीरे Nimcet में एडमिशन लेने लगे थे। इस नोटिस के बाद बी वालों का इंटरेस्ट, जैसे वो एमटेक गेट से गेट की तैयारी करके एमटेक देते हैं, पर एमटेक के थ्रू आईआईटी या एनआईटी में जाना कई बार टफ होता है, वो भी अब इसमें कूदने वाले हैं, यानी in term of competition MCA में बढ़ेगा। तो आपके लिए ये गुड न्यूज है कि टू ईयर हो रहा है, ये बैड न्यूज नहीं है, तो इसके लिए परेशान नहीं होना। दूसरी बात, हो सकता है कि इस साल एनआईटी में ना हो तो भी दुखी होने की बात नहीं है, या कोई और यूनिवर्सिटी ना करे तो भी दुखी की होने की बात नहीं, बिकॉज आप तो थ्री ईयर के लिए पहले से प्रिपेयर थे, तो थ्री ईयर से टू ईयर होना तो हमारे लिए एक अच्छा साइन है ना। जैसे मान लो कि अगर आज मोदी जी डिक्लेयर कर दें कि दो महीने का लॉकडाउन फिर हो रहा है और पंद्रह दिन बाद वो अनलॉक कर दें तो ये खुशी की बात है, दो महीने से चार महीने कर दें तो ये दुख की बात हो सकती है ना। तो आप सब बच्चों को पहले मैं बोलूंगा कि ये जो हुआ है ये हमारे लिए अच्छा है, आने वाले दिनों में ये बहुत अच्छा साइन है। जो बात के बैचेस आ रहे हैं उन लोगों के लिए टू ईयर का एमसीए कोर्स अच्छा है, उससे इसकी वैल्यू तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, कंपटीशन भी बढ़ेगा, और दूसरा ये एक तरह से जैसे गेट, एमबीए, एमसीए एक लेवल पे आ जाएंगे। अभी तक कई लोग इसलिए पीजी कोर्स के एमसीए में नहीं जाते थे कि थ्री ईयर की डिग्री या तीन साल देने पड़ेंगे, तो ये एक प्लस पॉइंट होगा। अब बात करते हैं कि टू ईयर होने से नंबर वन प्लेसमेंट वगैरह इन सब में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब ये टू ईयर क्यों किया जा रहा है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और पहले थ्री ईयर क्यों था ये भी समझिए। फिर जिनका बैकग्राउंड कंप्यूटर नहीं है क्या उनके ऊपर फर्क पड़ेगा, ये सब बातें करता हूं। और दूसरा ये ब्रिज कोर्स फिफ्टी परसेंट का क्या कंसेप्ट है वो भी बताता हूं। नंबर वन बात करूं मैं तो पहले एमसीए प्रोग्राम जब स्टार्ट किया गया था आज से करीब बीस साल पहले, और ज्यादा ही हो गया समय, उस समय जो कोर्सेज थे उसमें बीएससी प्लेन वाले बच्चे ज्यादा हुआ करते थे, इवन बीकॉम वाले बच्चे भी होते थे। एनआईटी तो बाद में हुआ, दो हज़ार चार से स्टार्ट हुआ एनआईटी का एग्जाम, आ, और पहले वो दो हज़ार पांच से इनफैक्ट पहले एआईएमसी होता था, फिर बाद में दो हज़ार सात से Nimcet ने अलग करा। तो उस समय क्या होता था कि जो बच्चे होते थे वो कंप्यूटर बैकग्राउंड के बिल्कुल नहीं होते थे, स्कूल करिकुलम में भी कंप्यूटर नहीं था, और इस तरह से जब वो एमसीए करने जाते थे तो एमसीए में उनकी ऑलमोस्ट नॉलेज जीरो होती थी। तो एक साल उनके बेसिक डेवलप करने के लिए भी टाइम लगता था। पर अभी हम देखें तो आज की डेट में मैं अगर अपने बच्चों की भी बात करूं, सिक्स सेवंथ में है वो, पर वो लोग भी वेबसाइट बना लेते हैं। उनके कोर्स में करिकुलम में कंप्यूटर इतना बड़ा पोर्शन है कि मैं हैरान हूं। मेरी बेटी सिक्स में है और उसने अभी एक वेबसाइट बनाई छोटी सी।
कंप्यूटर गेमिंग प्रोग्राम उनके उसमें होते हैं, सब्जेक्ट में, टेस्टिंग में होते हैं। सोचिए तो क्या हुआ कि एक स्कूल कैरिकुलम में कंप्यूटर पोर्शन अब सिक्स सेवंथ एट क्लास से जोड़ा जाने लगा है। ट्वेल्थ तक आते आते मोस्टली बच्चे even C C language, C C plus plus language तक सीख जाते हैं। फिर उसके बाद वो बीसीए करते हैं। अब अभी कुछ समय से देखा जा रहा है जो बच्चा बीसीए कंप्यूटर बैकग्राउंड का जब वो एमसीए करने जाता है तो फर्स्ट ईयर तो उसको कुछ नहीं जैसा पढ़ना होता है, क्योंकि वो ऑलरेडी सब कुछ पढ़ा हुआ होता है। तो एक साल बच्चे का अननेसेसरी एक्स्ट्रा जा रहा है और लगभग 80-90% जो बच्चे हैं वो कंप्यूटर रिलेटेड कोर्स कर चुके होते हैं। तो ऐसे में थ्री ईयर की अब जरूरत नहीं लग रही है, ये देखते हुए इस प्रोग्राम को टू ईयर किया। दूसरा, बच्चे प्राइवेट कॉलेजेस में देखें तो हम सीट्स खाली रह जाती है एमसीए की, इसीलिए आज से कुछ समय पहले यह डिसीजन लिया गया था कि लेटरल एंट्री के थ्रू बच्चे जा सकते हैं। आपने सुना होगा, अब लेटरल एंट्री बंद कर दी। ये एक और चीज बता दूं मैं कि इस सेशन में कि लेटरल एंट्री इज स्टॉप, अब लेटरल एंट्री नहीं होगी। पहले लेटरल एंट्री का मतलब जो बीसीए वाला बच्चा है वो डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन लेगा, जिसका कंप्यूटर नहीं है बैकग्राउंड, मतलब बीएससी प्लेन, वो फर्स्ट ईयर से लेगा, स्टॉप, क्योंकि वो देख रहे हैं कि मैक्सिमम बच्चे कंप्यूटर वाले। अच्छा, क्योंकि कोर्स बहुत अच्छा है, बंद नहीं करना चाहते वो, इसलिए उन्होंने इस प्रोग्राम में ये शिफ्टिंग करी गई है कि इसकी वैल्यू बढ़े, इसमें लोग ज्यादा से ज्यादा अपेयर हों। ये एक सबसे बड़ा रीजन है जो थ्री ईयर से टू ईयर किया गया है। तो आप सब बच्चों को बोलूंगा ये बहुत ही अच्छी और पॉजिटिव न्यूज है, और इस साल के लिए कुछ जगहों पे पॉसिबिलिटी है कि कोर्स थ्री ईयर ही बना रहे, क्योंकि अभी कोविड नाइनटीन की वजह से कॉलेज ही ओपन नहीं हो रहे, एग्जाम ही नहीं हो रहे हैं। तो ऐसे में हो सकता है कि कुछ यूनिवर्सिटीज में भी, चांसेस बहुत कम है, पर मे भी कि वो ये बोलें कि जब सेशन ही इतना लेट हो रहा, हम छह महीने आठ महीने अगर सेशन मान लीजिए, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि अगर मैं bhu में हूं और टू ईयर का एमसीए प्रोग्राम कर दूं तो वन ईयर तो मेरा अगले साल तक तो मैं अभी इस साल दिसंबर तक तो कॉलेज खुलने की उम्मीद ही नहीं, तो एक साल में कैसे होगा, इस पे ऑब्जेक्शन आया जा सकता है यूजीसी या एआईसीटीई से अप्रूव, तो हो सकता है नेक्स्ट ईयर से हो जाए, बट बहुत सारी यूनिवर्सिटी तो ऑलरेडी पहले ही कर चुकी है। तो अब ये मान के चलिए कि लगभग हो गया, केवल एनआईटीज में बचा है, और एनआईटी में भी हमने अभी कंफर्म किया, आप भी करेंगे तो पता चलेगा। उन्होंने बोला अभी वो कुछ प्रोग्राम में चेंज नहीं कर रहे, थ्री ईयर है, but after but after counselling और वेबसाइट आप चेक करते रहिए, कुछ चेंज होगा तो पता चल जाएगा। वही मैं बोलूंगा आपसे, तो आप अपनी पढ़ाई करिए। इसके अलावा मैं आपको एक बात और बोल दूं, मैं स्टार्टिंग में बोलना था मुझे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने यूजीसी, एआईसीटीई और एमएचआरडी से रिलेटेड जो कॉलेजेस हैं उनकी लिस्ट, उनका एक लिंक दिया है, जिससे आपको वहां के कॉलेजेस की लिस्ट मिल जाएगी, आपके बहुत काम आएगी। एक और फायदा होगा कि किस कॉलेज में कितना इंटेक है, क्या क्राइटेरिया, वो भी पता चलेगा, तो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपके लिए हेल्पफुल होगा। अब बात करता हूं उन बच्चों की जिनका बैकग्राउंड कंप्यूटर नहीं है। ऐसा परसेंटेज अब केवल पांच से दस बचा है, जो अगले एक दो साल में वो भी खत्म हो जाएगा। मान लीजिए कोई बच्चे ने स्टेट बोर्ड से इलेवेंथ ट्वेल्थ किया, नहीं था कंप्यूटर पहले करिकुलम में, अब आ गया, अब तो आ ही गया सभी में, फिर ग्रेजुएशन में बीएससी प्लेन किया तो उसका कंप्यूटर नॉलेज मान लीजिए जीरो है, तो टू ईयर के एमसीए में वो क्या करेगा या कैसे सरवाइव करेगा। नंबर वन थिंग, ऐसा परसेंटेज दस परसेंट है और अगले दो साल बाद शायद बचेगा ही नहीं, क्योंकि अब हर करिकुलम में, स्कूल के करिकुलम में कंपलसरी कर दिया। पहले कंपलसरी नहीं था, अब हर स्टेट के, इवन पहले स्टेट में नहीं था, अब हो गया कंपलसरी। पर जो आज के बच्चे उनको बताना चाहूंगा कि आपका टू ईयर होने से आपको अगर कंप्यूटर बैकग्राउंड के नहीं है तो इफेक्ट इतना ज्यादा नहीं आएगा, आप सीख जाओगे और आपने कुछ ना कुछ पढ़ा होता है। दूसरा, एंट्रेंस होने के बाद से लेके एडमिशन तक का जो टाइम होता है वो टाइम आपको हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज करना होगा लर्निंग लैंग्वेजेस में, like C, C plus plus, basics जो है कंप्यूटर के वो आप पहले से तैयार कर लें और उससे आपको फायदा होगा। तो ये टू ईयर बहुत अच्छा हुआ है, ये समझिए। सोचिए अब आपका कंपटीशन सीधे सीधे बीई वाले बच्चों से भी होने वाला है, क्योंकि गेट में आईआईटी निकालना बड़ा टफ होता है, सब्जेक्ट बहुत पढ़ने होते हैं। ऐसे में बच्चा एमसीए की तरफ मूव करेगा, क्योंकि यहां पर केवल मैथ्स, रीजनिंग, कंप्यूटर फंडामेंटल, इनसे भी आपका काम हो जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो मुझे लगता है आप समझ पा रहे होंगे। तो इसलिए आप सब लोग परेशान ना हो, अपनी पढ़ाई करते रहें। आप तो दो साल का हो या तीन साल का हो, मैंने बोला ना अगर ये चार साल का होता तो चिंता की बात है, तीन से दो हो रहा है तो ये खुशी की बात है, और जहां खुशी की बात है वहां अपने एफर्ट डबल लगा देने चाहिए। यानी अब अपने आप एफर्ट डबल लगाना चालू कर दीजिए। अच्छा है कि ये न्यूज एग्जाम के फॉर्म फिल करने के बाद आई, नहीं तो बहुत सारे नए बच्चे भी कंपटीशन में जुड़ जाते। मैं आपको बता रहा हूं कि आप देख लीजिएगा अगले दो तीन साल बाद इसकी, इसमें कंपटीशन कितना हाई होने वाला है। उससे पहले आपके पास एक मौका है, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बहुत अच्छा हुआ कि टू ईयर हो गया, मैं तो कब से चाहता था कि टू ईयर हो, ये बहुत अच्छा। अब बात आती है, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है जिसमें कई लोग कंफ्यूज हुए। एक्चुअल में क्या है, यूजीसी और एआईसीटीई के नाम अलग हैं, Nimcet के अलग है। पहले Nimcet का मैं क्लियर कर दूं कि Nimcet में अभी भी ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट मांगते हैं, और फिर बोलूंगा कि फाइनल ईयर के सेमेस्टर में नहीं, ऑल सेमेस्टर या ऑल ईयर, ऑल ईयर या ऑल सेमेस्टर का एग्रीगेट सिक्सटी परसेंट मांगते हैं। बीसीए वाला बच्चा डायरेक्ट एलिजिबल है, उसको अलग से ट्वेल्थ मैथ्स, अगर ट्वेल्थ मैथ्स नहीं है तो भी सुनिएगा ध्यान से, अगर आपका ट्वेल्थ मैथ्स नहीं है तो भी आप डायरेक्ट एलिजिबल हैं, बीसीए कर रहे हैं तो, या फिर बीएससी कंप्यूटर साइंस या बीएससी IT या बीएससी मैथ्स, ये सब भी इसके लिए एलिजिबल हैं, और साथ में बी या बीटेक वाले भी एलिजिबल हैं।
राइट। इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बिल्कुल अलग है, ध्यान रखिएगा आप। तो Nimcet का अभी भी वही रूल है। अब बात आती है यहां पर यूजीसी या एआईसीटी। जैसे मैं bhu की बात करूं, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, मान लो मैं bhu की बात करूं, मान लो मैं jnu की बात करूं, है ना, तो इन सब में क्या होता है, जैसे bhu में ग्रेजुएशन के 50% मांगते हैं, jnu में ग्रेजुएशन के 55% मांगते हैं, थोड़े थोड़े यूजीसी के अलग अलग नॉर्म्स होते हैं। एआईसीटी में केवल 50% ही मांगते हैं, ये भी बता दूं ग्रेजुएशन में। तो वही लाइन दी है, और एक, और अगर आप कैटेगरी के हैं तो 45%। पर यूजीसी और एआईसीटी में ट्वेल्थ का मैथ्स मांगा जाता है, यानी जो बच्चा ट्वेल्थ मैथ्स में है वही एग्जाम दे सकता है एमसीए का। बट ट्वेल्थ मैथ्स के बाद अगर वो बीकॉम करे, बीए मैथ्स करे, चलेगा, है ना, बीएससी करे, बीसीए करे, पर ट्वेल्थ मैथ्स होना चाहिए। अब मान लीजिए कि किसी का ट्वेल्थ मैथ्स नहीं है, इधर की बात नहीं कर रहा हूं, इधर बात कर रहा हूं, ध्यान देना। अगर किसी का ट्वेल्थ मैथ्स नहीं है तो एक ऑप्शन होता है जो बहुत कम लोगों को पता है, उसे बोलते हैं ब्रिज कोर्स। वही वर्ड यहां पर यूज हुआ है। तो अगर किसी बच्चे का ट्वेल्थ मैथ्स है तो उसे ब्रिज कोर्स नहीं करना होता। ध्यान से सुनिए, अगर किसी बच्चे का ट्वेल्थ मैथ्स है तो उसे ब्रिज कोर्स नहीं करना होता। ब्रिज कोर्स किसे करना होता है? ब्रिज कोर्स का मतलब है डायरेक्ट आपने ग्रेजुएशन में रहते हुए भी एक अलग से आपने ब्रिज जैसा, मतलब मैथ्स को कर लिया। अब कैसे? अगर आपका ट्वेल्थ में बायो है, मान लीजिए कॉमर्स है या आर्ट्स है, तो आपको ट्वेल्थ में, अब आपकी मन बाद में हुआ और आप मान लो बीकॉम, बीए या बीसीए कुछ कर रहे हैं, ठीक है, अब आपकी बाद में इच्छा हुई कि मुझे एमसीए करना है, पर जब आप bhu की साइट पे गए, जब आप jnu की साइट पे गए, आपने देखा, ये एक एग्जांपल दे रहा हूं, आपने देखा कि वहां पर ट्वेल्थ मैथ्स मांगते हैं, आपके पास ट्वेल्थ मैथ्स नहीं है। अब ट्वेल्थ मैथ्स नहीं है तो आप क्या दोबारा ट्वेल्थ करेंगे, फिर first year second year final year? नहीं। तो उस केस में, ये आज का नहीं, ये प्रक्रिया सालों से चल रही है। इम्पीटस में हर साल, अब पिछले जब से ये Nimcet ने ट्वेल्थ मैथ्स बंद कर दिया बीसीए वालों को डायरेक्ट, नहीं तो हर साल बहुत बच्चे ट्वेल्थ मैथ्स का अलग से फॉर्म भरते थे, वो भी प्रोसेस बताता हूं। तो अब आपकी इच्छा हुई कि एमसीए करना है, पर ट्वेल्थ मैथ्स आपका रोड़ा आ गया कि ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं, अब क्या होगा? तो ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं है तो उसके लिए ट्वेल्थ वाले बच्चों के साथ आपको मैथ्स का एक अलग से फॉर्म फिल करना होता है, जो अगस्त में आता है, वो भी बता रहा हूं। यानी अगस्त के मंथ में स्कूल, वो भी याद रखिएगा, इसका कोई अलग से कंफ्यूजन नहीं रखना कि नोटिफिकेशन आएगा। जिस बोर्ड में या जिस स्टेट से आपने ट्वेल्थ दिया, मान लीजिए आपने सीबीएसई से दिया है ना, मान लीजिए कि आपने सीबीएसई से दिया है, मान लो आपने स्टेट बोर्ड से दिया, एमपी बोर्ड से दिया है, ऐसे मान लो अलग अलग चीजें हो सकती है ना। अब आपने जिस बोर्ड से ट्वेल्थ का एग्जाम दिया उसी बोर्ड से आपको ट्वेल्थ का मैथ्स का फिर से फॉर्म फिल करना होता है और उसी स्कूल में जाके भरना होता है। यानी आप अपने स्कूल जाएंगे और स्कूल में बोलेंगे कि सर मुझे ट्वेल्थ मैथ्स का एक अलग से एग्जाम देना है, उसके लिए ट्वेल्थ वालों के साथ आपके फॉर्म भर जाएंगे और जब ट्वेल्थ मैथ्स का पेपर होगा मार्च में, जब भी आपको वो मैथ्स का पेपर देना होगा और आपकी एक मार्कशीट आएगी जिसमें केवल ट्वेल्थ मैथ्स लिखा होगा, केवल ट्वेल्थ मैथ्स, और वो मार्कशीट आपको अपनी ओरिजिनल ट्वेल्थ की मार्कशीट में ऐड करना होगा। इस तरह से आप ट्वेल्थ मैथ्स स्टूडेंट कराएंगे, इसे बोलते हैं bridge course. Is that clear? अब आप एमपी बोर्ड के हैं तो एमपी बोर्ड के थ्रू भरेंगे, यूपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, महाराष्ट्र बोर्ड है, जिस भी बोर्ड से, या सीबीएसई, आईसीएसई बोर्ड, जिस भी बोर्ड से, ये एक ऑप्शन है। बहुत कम लोगों को पता होता है, पर ये तो सालों से चल रहा है, ये आज का नहीं है। और इस ब्रिज कोर्स में केवल मैथ्स नहीं होता, और भी सब्जेक्ट होते हैं, पर क्योंकि हम एमसीए की बात कर रहे हैं इसलिए मैथ्स की। अब पिछले कुछ सालों से हमारे यहां बच्चों ने मैथ्स का फॉर्म भरना इसलिए बंद कर दिया, नॉर्मली बीसीए वाले बच्चे का ट्वेल्थ मैथ्स कई बार नहीं होता था, बीसीए वाले बच्चों का, उनको पहले भरवाता था, पहले एनआईटी में भी ट्वेल्थ मैथ्स मांगते थे। एक खास बात बता दूं, पुरानी वेबसाइट कई सारी निकल आती है, उसमें बच्चे कंफ्यूज होते हैं, पर अब उन्होंने बंद कर दिया, इसलिए कई बच्चे नहीं देते, जिनका टारगेट Nimcet रहता उनको नहीं देते। तो ये दो अलग अलग चीजें हैं, थोड़ा सा इनको आप डिफरेंस समझिए कि किससे किसका एफिलिएशन है। एनआईटीज का मतलब है, एनआईटीज का मतलब है एमएचआरडी से रिलेशन, जिसके थ्रू आईआईटी या एनआईटीज मिलते हैं, और भी यूनिवर्सिटी ट्रिपल आईटी वगैरह भी है, वो भी लिस्ट दूंगा मैं। इन तीनों की लिस्ट दे रहा हूं आपके डिस्क्रिप्शन में, आप देखिएगा, आपको ढेरों कॉलेज के नाम मिल जाएंगे, आप समझ जाएंगे। तो ये एक बात मुझे लगता है आपको समझ में आई होगी कि मैं क्या कहना चाहता हूं। तो ब्रिज कोर्स को लेके कंफ्यूज मत होइए। तो अब इनके नाम अलग होते हैं, इसके अलग। अब आप क्या कर रहे हो, इसके नाम दिए, न्यूज इसकी है, आप रिलेट Nimcet से कर रहे हैं, इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं। न्यूज बिल्कुल क्लियर लिखा उसमें, बहुत क्लियर लिखा, देखिए all AICTE approved institute oblique university, बिल्कुल क्लियर लिखा है। सबसे टॉप पे अगर देखेंगे, अगर आपको दिख रहा होगा, all AICTE approved institute oblique university, मतलब जो एआईसीटी से अप्रूव्ड है या यूनिवर्सिटी है उनके लिए ये नोटिफिकेशन दिए जारी किया गया है। और एक मीटिंग का नंबर भी दिया उन्होंने कि 545 मीटिंग के अंतर्गत ये डिसाइड किया गया है कि थ्री ईयर को बदल के टू ईयर कर दिया जाए और ये एक्सकेवेशन 20 से स्टार्ट कर दिया जाए। और इसके लिए फिर उन्होंने रूल दिए, pass BCA bachelor degree computer science engineering equivalent degree और pass BSc BCom BA with mathematics ten plus two level और graduation level with additional bridge courses पर। मतलब या तो टेन प्लस टू में आपके पास मैथ्स हो ट्वेल्थ में, या ग्रेजुएशन लेवल पे मैथ्स हो, या आपके पास ब्रिज कोर्स का सर्टिफिकेट हो, मतलब ट्वेल्थ मैथ्स का एक अलग से सर्टिफिकेट हो। इसलिए मैं हमेशा जब कोई बच्चा मुझसे बोलता मैथ्स नहीं, तो मैं बोलता हूं आप ट्वेल्थ मैथ्स का अलग से फॉर्म भर दो।
आज भी यहां आता है कोई तो मैं भरवा देता हूं, आपको भी यही बोलूंगा, अगर ट्वेल्थ मैथ्स नहीं तो भरने में कोई नुकसान नहीं, क्योंकि जब हम एमसीए का प्रिपरेशन करते हैं तो एमसीए का प्रिपरेशन जो है वो ट्वेल्थ मैथ्स पे ही बेस्ड होता है, इलेवेंथ ट्वेल्थ मैथ्स पे, तो ट्वेल्थ मैथ्स का ही एक सेपरेट पेपर देना होता है। तो आई थिंक मैंने सारी लगभग आपके डाउट कवर कर दिए। एक बार फिर शॉर्ट टर्म समरी बना देता हूं कि सबसे पहले ये न्यूज जो है वो AICTE UGC के ऊपर अप्लाई होती है, जिसमें लगभग लगभग 95% कॉलेजेस आ गए हैं। कुछ एक जगह को छोड़ दें जैसे NITs को, जहां पर अभी भी थ्री ईयर का है, आने वाले दिनों में वहां पर भी हो जाएगा। 2021 में होगा कि नहीं ये ड्यूरिंग काउंसलिंग या बिटवीन एग्जाम पता चलेगा, अभी कुछ कह नहीं सकते, पर हो जाएगा आगे। इन जगहों पर हो गया है जो यूनिवर्सिटीज हैं या जो AICTE से अप्रूव्ड हैं। ब्रिज कोर्स इन्हीं के लिए होता है, इनके लिए नहीं होता है। दो साल के एमसीए का होने का बहुत फायदा मिलेगा आने वाले दिनों में, क्योंकि टू ईयर पीजी का फायदा ये है कि आप डेढ़ साल बाद ही प्लेस हो जाएंगे कंपनी में और आर्टिकलशिप वगैरह करने चले जाएंगे, यानी आप बहुत जल्दी कोर्स कवर कर लेंगे। फर्स्ट ईयर का जो सिलेबस था वो एक्चुअल में बीसीए या ड्यूरिंग स्कूल आप पढ़ लेते हैं, इसलिए ऐसा किया गया है। जिनका कंप्यूटर बैकग्राउंड नहीं है वो बिल्कुल परेशान ना हो, वो अलग से दो या तीन महीने में ये पूरी चीजें कवर कर सकते हैं बहुत इजीली, इसलिए उस बात को लेके परेशान ना हो के बल्कि अभी एंट्रेंस पे फोकस करें। कुछ बच्चों ने मुझसे ये भी पूछा था कि सर हम लोग क्या लैंग्वेज पढ़ना चालू कर दें क्योंकि टू ईयर का हो गया। मैंने कहा था नहीं, अभी ये मत सोचिएगा, अगर एंट्रेंस नहीं निकला तो लैंग्वेज पढ़ भी लोगे तो फायदा नहीं है, इसलिए पहले एंट्रेंस निकालने पे फोकस करें, फिर एंट्रेंस से लेके एडमिशन के बीच का जो टाइम होता है उस ड्यूरेशन में आप लैंग्वेज सीखें, ये आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा। कंफ्यूजन ना रखें, फिर भी कोई क्वेश्चन कोई डाउट रह जाए तो आप मुझे भेज दें, मैं आपका वो कंफ्यूजन या डाउट अगले सेशन में जरूर कवर करूंगा। Thank you and all the best.